अपने प्रभु ईश्वर को अपने सारे हृदय से, अपनी सारी आत्मा, अपनी सारी शक्ति और अपनी सारी बुद्धि से प्यार करो और अपने पड़ोसी को अपने सम्मान प्यार करो। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय दस, पद संख्या सत्ताईस। आज का शुभ संदेश, हे प्रभु, तूने मुझे गर्त से निकाल दिया। हे प्रभु, तूने मुझे गर्त से निकाल दिया। ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबों को जय यीशु। आइए कुछ देर अपने आँखों को बंद रखें। आज के इस नए दिन को याद करते हुए उस प्रभु को धन्यवाद दें। तमाम जो अच्छी चीजें हमारे जीवन में प्रभु करते हैं, उनको याद करते हुए प्रभु को धन्यवाद दें। अपने अंतरात्मा से, गहराइयों से प्रभु को धन्यवाद दें और उनकी आशीष कृपा मांगते हुए उनको अपने जीवन में बुलावें। धन्यवाद प्रभु आपको हम सबको आपके प्रतिरूप बनाने के लिए, ये नया दिन देने के लिए, और आज के दिन आप हमारे साथ रहिए। विश्वासियों, आज एक प्रश्न प्रभु के सामने रखा जाता है सुसमाचार में, अनंत जीवन पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? और उत्तर भी प्रभु उसी व्यक्ति से पाते हैं। वह कहते हैं, ईश्वर के सभी नियमों को पालन करो, वो भी सारे हृदय से, क्योंकि सारे नियमों का सार दो आदेशों पर निहित है। पहला, ईश्वर के प्रति प्रेम। यहाँ पे ईश्वर के प्रति प्रेम यानी सब कुछ वहाँ पे आ जाता है।
प्रार्थना करना, आज्ञाओं का पालन करना, वचनों पर चलना, सच्चाई पर जीना, ये सब ईश्वर का प्रेम को दर्शाता है मेरे प्यारे विश्वासियों। और दूसरी बात, पड़ोसी के प्रति प्रेम, यानी मिलनसारी में रहना, एक दूसरे के लिए समय देना, ईर्ष्या का मनोभाव को हटाना, घमंड को हटाना, अपने आप को दूसरों के प्रति एक समाना। जी हाँ मेरे प्यारे भाई और बहनों, यदि ये दो चीजों को अपने जीवन में हम लोग करने के लिए कोशिश करेंगे, वही है हम स्वर्ग राज्य पा सकते हैं। जीवन यानी अनंत जीवन हम पा सकते हैं। कभी-कभी आप पूछेंगे अपने आप को, मेरा पड़ोसी कौन है? क्या मेरा पड़ोसी जो मेरा अगल में बगल में रहते हैं, आमने सामने रहते हैं, वो है? नहीं। प्रभु ने भले दृष्टांत के द्वारा, जो भले समारी के दृष्टांत है आज के सुसमाचार में, प्रभु ने हमें समझाया, जो दुख में है, जो पीड़ा में है, जो दर्द में है, जिसके लिए कोई नहीं है, उनके लिए जब हम मदद करते हैं, उनको जब हम समय देते हैं, उनका सच्चा पड़ोसी बन जाते हैं। आज हम यह प्रश्न पूछें, मेरा पड़ोसी कौन है? कितने बार मैं दूसरों के मदद में आया हूं, कितने बार दूसरों को समय दिया हूं, कितने बार दूसरे लोग मेरे जीवन में मेरी मदद करते हुए आए हैं। विश्वासियों, दुआ करें, प्रार्थना करें, जीवन जीते समय दूसरों के अच्छाई के लिए कार्य करें, ना कि बुराई के लिए। दूसरों के जीवन में बोझ ना बने, लेकिन आशीष बने। आमीन।